आइए जानते हैं कि Canada लौटने से पहले Indian students को क्या पता होना चाहिए। Indian students की गिनती पूरे Canada के इंटरनेशनल स्टूडेंट्स में से सबसे ज़्यादा है, लेकिन देश ने इस महीने की शुरुआत में घोषणा की कि वो भारत से सीधी flights पर रोक को 21 सितंबर तक बढ़ा रहा है। हालांकि, इसका मतलब ये नहीं है कि Indian students देश में अपनी पढ़ाई शुरू नहीं कर सकते हैं। तो Canada लौटने के बारे में Indian students को क्या करना होगा, यह जानने के लिए पूरी वीडियो को एंड तक देखें। और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। ब्रेन ड्रेन कंसल्टेंट्स की तरफ से हमारे इमिग्रेशन इंफॉर्मेशन और news channel A to Z immigration updates में आपका हार्दिक स्वागत है। Indian students जो Canada में ऑटम सेमेस्टर के लिए दूसरे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के साथ पढ़ना चाहते हैं, उनके लिए राउंड अबाउट एक तरीका है जिससे वे Canada ट्रैवल कर सकते हैं। सरकार का कहना है कि इस पीरियड के दौरान इनडायरेक्ट रूट के जरिए भारत से Canada के लिए ट्रैवल जारी रखने से पहले किसी तीसरे देश से प्री डिपार्चर करना होगा और उन्हें negative Covid 19 molecular test result देने की भी ज़रूरत होगी। उनका कहना है कि जिन यात्रियों का पहले कोविड 19 के लिए पॉजिटिव रिजल्ट आया है, उन्हें डिपार्चर से 14 से 180 दिनों के बीच पूरे किए गए एक पॉजिटिव कोविड 19 मोलेक्यूलर टेस्ट के कागजात जमा करने होंगे। Canada की यात्रा जारी रखने से पहले यह प्रूफ किसी तीसरे देश से मिला होना चाहिए। आपको एंट्री के लिए अप्लाई करने और तीसरे देश में कम से कम 14 दिनों तक रहने की ज़रूरत हो सकती है। Indian students को इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि कुछ देश भारत से आने वाले उन यात्रियों को इजाज़त नहीं दे रहे हैं जिनका पहले कोविड 19 टेस्ट पॉजिटिव आया है। ट्रांजिट पैसेंजर्स में कोविड 19 का टेस्ट सभी इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स या तीसरे देशों में मौजूद नहीं है और ट्रांजिट के दौरान पॉजिटिव टेस्ट वाले बच्चों को क्वारंटीन किया जा सकता है या उन्हें वापस भेजा जा सकता है। मिनिस्ट्री ने अपनी वेबसाइट पर यह सलाह भी दी है कि अपने प्रोग्राम, ट्रांजिट चॉइसेस और तीसरे देश में एंट्री रिस्ट्रिक्शंस पर ध्यान से विचार करें और ध्यान रखें कि चीज़ें बिना किसी चेतावनी के भी बदल सकती हैं। भारत में स्टूडेंट्स को अप टू डेट जानकारी के लिए रेलेवेंट गवर्नमेंट वेबसाइट्स को लगातार देखते रहना चाहिए। आईआरसीसी की वेबसाइट के मुताबिक अगर उनके वैक्सीन के लास्ट डोज के बाद 14 दिन हो गए हैं तो Canada में इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को क्वारंटीन की ज़रूरत नहीं होगी। हालांकि स्टूडेंट्स के पास अभी भी एक क्वारंटीन प्लान तैयार होना चाहिए, भले ही वे इसका उपयोग न करें। Canada में माने जाने वाले वैक्सीन्स में फाइजर, मॉडर्ना, जॉनसन और जॉनसन या एस्ट्राजेनेका शामिल हैं। जिन लोगों ने अलग वैक्सीन लगवाया है, उन्हें Canada में पूरी तरह से इम्यूनाइज्ड नहीं माना जा रहा है। स्टूडेंट्स को अराइविकन में इम्यूनाइजेशन, क्वारंटीन और ट्रैवल डिटेल्स के अपने एविडेंस जमा करवाने होंगे। जिन यात्रियों के पास यह नहीं है, उन्हें ट्रैवल करने की छूट नहीं दी जा रही है, भले ही वे दूसरे सभी क्राइटेरिया को पूरा करते हों।
वैक्सीनेशन डॉक्यूमेंटेशन इंग्लिश, फ्रेंच या सर्टिफाइड इंग्लिश या फ्रेंच ट्रांसलेशन में होना चाहिए। Canada के एजुकेशन सिस्टम को बड़े पैमाने पर दुनिया में सबसे महान में से एक माना जाता है। Canadian bureau for overseas education के मुताबिक, पिछले साल Canada में पढ़ने के सभी लेवल्स पर आधे मिलियन से ज़्यादा इंटरनेशनल स्टूडेंट्स थे। सभी स्टूडेंट्स के मुकाबले भारत से आने वाले स्टूडेंट्स चौंतीस प्रतिशत हैं और चीन के बाईस प्रतिशत हैं।
हमें उम्मीद है कि आपको हिंदी भाषा में इमिग्रेशन रिलेटेड सही जानकारी पहुंचाने की हमारी यह कोशिश आपको पसंद आ रही होगी। कृपया कमेंट्स में अपने सजेशंस और फीडबैक जरूर दें। हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हाँ, बेल आइकन को अभी दबा दीजिए। अपना कीमती समय देने के लिए एक बार फिर से धन्यवाद। एक अन्य वीडियो के साथ जल्दी ही आपसे दोबारा मुलाकात होगी।